नमस्कार मेरे साथियों, मैं Sangwan Academy का स्टूडेंट बनवारीलाल सेवदा Sanju Nagaur से। आ, कुछ दिनों पहले मैंने रिटर्न पेपर दिया था 19 तारीख को, और उसके बाद रिटर्न पेपर में सिलेक्शन होने के बाद मेरे मन में ये सब ये ज़रूर आ गया था कि अपना सिलेक्शन तो श्योर है। जब रिटर्न पेपर वहाँ पे दे रहा था तो होती कोशिश तो मेरे पाँच मिनट में पता चल गया था कि अपना सिलेक्शन श्योर है। तो जिस तरह से रिटर्न पेपर मेरा हुआ था तो बहुत ही शानदार तरीके से होता और टू फोर्टी नंबर से ज़्यादा मेरे नंबर थे, वैसे टू फोर्टी सिक्स थे, लेकिन नॉर्मलाइजेशन होने के चक्कर में मेरे टू फोर्टी रह गए थे। लेकिन चलो वो कोई बात नहीं। फिर उसके बाद में मन में संशय आई थी कि भाई अब typing करना है तो कहाँ पे करना है। typing की बात आई तो मैंने google में सर्च किया तो Sangwan Academy नंबर वन पे चल रही थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसी पर ट्राई किया जाए। और कोई नॉलेज नहीं था, किसी से पूछा नहीं था कहाँ जाना है क्या करना है, कोई दोस्त नहीं थे, बस चार पांच दोस्त थे, लाइब्रेरी के दोस्त थे। छोटी मोटी उन्होंने मुझे बताया था कि यहाँ चले जाना, यहाँ चले जाना, बोला ऐसा हुआ तो फिर मैं बोला कहीं नहीं जाना है, जो राजस्थान की ब्रांड है, जो राजस्थान में नंबर वन पे चल रही है, जाएंगे तो वहीं पे, क्योंकि अगर वो कोचिंग अपने आप में ब्रांड बनी है तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ करके ही बनी है, ऐसे तो वो बन नहीं सकती। और होती कोशिश वहाँ का स्टाफ ऑब्वियसली वैसा होगा, हो सकता है वहाँ का माहौल वैसा होगा, हो सकता है वहाँ के स्टूडेंट वैसे हो सकते हैं, हो सकता है वहाँ पे जो सिखाया जाता है वो हो सकता है कि उस हिसाब से सिखाया जाता है कि अपने आप को ब्रांड कहलवाए। तो मैं सोचा क्यों ना उसी ब्रांड की तरफ चला जाए, क्योंकि अगर ब्रांड की तरफ जाएंगे तो हो सकता है कम टाइमिंग में आए और स्मार्ट स्टडी करके अपना सिलेक्शन श्योर हो सकता है। क्योंकि मन में बस यही शंका थी कि typing करे तो करे कैसे, कभी हाथ पे कभी चलाए नहीं। हाँ, कंप्यूटर देखा है, कीबोर्ड देखा है, सब कुछ देखा है, लेकिन कभी ये नहीं देखा कि उसको यूज़ कैसे किया जाता है, typing को स्पीड बढ़ाते कैसे हैं। और स्पीड वो भी ऐसा नहीं है कि भाई साहब सिर्फ हिंदी और English, ऐसा कुछ नहीं है। पाँच मिनट की हिंदी, पाँच मिनट की English और दस मिनट के अंदर efficiency. तो पहले दिन जब मैं Sangwan Academy के अंदर आया था तो सर के ने एडमिट यहाँ पे सब कुछ देखा तो माहौल एकदम शानदार लग रहा था, बहुत शानदार स्टूडेंट आ रखे थे, बहुत भीड़ भाड़ हो रखी थी, बहुत स्टूडेंट आए सर के पास। और सर के पास जितने भी स्टूडेंट आए, जहाँ तक मेरे को पता चला कि यार बहुत शानदार स्टूडेंट आए थे। और सर से पहली मुलाकात में एक बार वहाँ पे दिल खटका कि यार जाएंगे तो सर के पास ही, कहीं दूसरी जाकर के दूसरी कोचिंग में मुँह ही नहीं देखा कि भाई साहब अब तो बस यहाँ पे रहना और जी जान होकर के मेहनत करनी है। धीरे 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 जैसे जैसे सर ने बताए गए वैसे वैसे हम चलते गए। और फिर धीरे धीरे जैसे हमारा ये रोल नंबर जब हमारा आ गया था कि हमें जैसे पता चला कि भाई रोल नंबर अपना लिस्ट में आ गया है तो अब करना है तो करना क्या, तो उस टाइम तक सिर्फ English सीख रखी थी। सर ने हमें सिर्फ इतना से बताया था, बेटा सिर्फ अभी English करो आप, आप टेंशन मत लो, अगर आप मेरे स्टूडेंट बन गए हो तो ये जिम्मेदारी अब आपकी नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी है। जब सर ने ये बात बोल दी तो मैं इतना मेरे को पता चल गया कि भाई छब्बीस तारीख है या सत्ताईस तारीख है, अब जब भी typing अब सर की जिम्मेदारी, जो जो सर बोलेंगे वैसे करेंगे। हिंदी बिल्कुल नहीं आती थी। जब लिस्ट में नंबर आया कि भाई रोल नंबर आ गया, हिंदी बिल्कुल मतलब बिल्कुल छोड़ो, जब कभी सोचा ही नहीं था कि हिंदी सीखेंगे।
फिर दो तीन दिन में थोड़ा सा डर तो रहा था कि भाई हिंदी कैसे सीखेंगे, क्या नहीं है। फिर कैसे भी करके सर ने सबको सब पास बिठाया, सर ने बताया क्या करना है क्या नहीं करना है। धीरे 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 पाँच एक सप्ताह मेहनत करी ढंग से। सर ने हमारे ऊपर बहुत मेहनत करी थी। सबसे इम्पोर्टेंट मैटर है कि अगर सर हमारे पीछे नहीं रहते, सच बताएं हम, हम वहीं पे हिम्मत हार चुके थे, लेकिन सर पीछे लगा रहा, हमारे जो एफिशिएंसी सर है वो हमारे पीछे लगे रहे, पूरा स्टाफ यहाँ पे बहुत सपोर्ट स्टाफ है। मैं इतना सा ज़रूर कहूँगा कि एक पॉजिटिव माहौल की वजह से धीरे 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 हिंदी एक ऐसी स्पीड बना ली थी मैंने कि भाई साहब जब मेरी स्टार्टिंग में जब स्पीड आ रही थी चार पाँच छः सात आठ, लेकिन ये ज़रूर कह सकता हूँ कि हर दिन स्पीड इंक्रीज हो रही थी। फिर सर के जो नोट्स हैं, सर की जो टेक्निक है बताने की, सर ने जो मेरे को आइडिया बताया था कि किस हिसाब से अपन को ये करना है, वो टेक्निक मैंने यूज़ करी और कोई दूसरी टेक्निक अपनाई नहीं, कोई दूसरे नोट्स नहीं अपनाए, कोई दूसरा ऐप नहीं यूज़ किया। सर ने जो जो बताया वैसे वैसे किया। आज सच बता रहा हूँ, आज मैं ये डायरेक्टली कह रहा हूँ कि highcourt ldc में जो मेरी मेहनत मैंने मैंने की थी वो Sangwan Academy के स्टूडेंट के तौर पर रह के की थी। ये मैं दावे के साथ वैसे नहीं कह सकता क्योंकि पहले तो कह नहीं सकता था, लेकिन जब चयन हो गया वहाँ बात भी बहुत पे बंद हो गई, बहुत कुछ पे कुछ हुआ था, लेकिन ये जरूर था कि सब कुछ ठीक है लास्ट में। और थोड़ी सी शिफ्ट मेरे वो लेटर जरूर था कि मेहनत पे भरोसा था, पे इतनी सर ने मेरी सारी मेहनत करे और मैं बंदा ऐसा नहीं हूं कि सिर्फ मैंने सिलेक्शन लिया है, मेरे जितने जितने भी दोस्त सबके सिलेक्शन हो गए। सबसे मैटर रखता है कि सबके सिलेक्शन होना और वो भी इतने कम टाइमिंग में सिलेक्शन होना, और ऐसा नहीं है कि एक दो चलो सीख सिखा के आए थे वो अलग चीज़ है, लेकिन मोस्टली 98 से 99% स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने कभी भी typing कभी भी नहीं सीखी थी। होती कोशिश उन्होंने शायद typing का पहली पहली बार ही पेपर दिया था, पहली बार पेपर दिया था, तो पहली बार पेपर दे करके, पहली बार typing कर करके और 99% अगर रिजल्ट दे देना, तो मैं यही कह सकता हूं एक ही चीज करवा सकती है, वो है अपनी Sangwan Academy. तो जय हिंद जय भारत। मैं लास्ट में यही कहना चाहता हूं, Sangwan Academy की तरफ पधारिए और आपका स्वागत है। आपका बहुत अच्छा अच्छा यहाँ पे स्टाफ, वो शानदार स्टाफ है, माहौल आपको आते पता चल जाएगा। सर के पास आओगे क्या टेक्निक है क्या टेक्निक नहीं है वो आपको अपने आप पता चल जाएगा, लेकिन वो पता चलेगा सिर्फ फोन पे बातें करने से नहीं, वो पता चलेगा आपको वीडियो देखने से ही नहीं, वो पता चलेगा आपको Sangwan Academy में आने के बाद। मैं ये जरूर कह सकता हूं कि भाई typing के अलावा जो दूसरी टेक्निक हमको सिखाई गई थी efficiency, हमें यह नहीं सिखाया गया था कि एफिशिएंसी में पास होना है, हमें यह नहीं सिखाया गया था कि एफिशिएंसी के अंदर 40 नंबर कैसे लाने हैं 50 में से, हमें यह नहीं सिखाया गया था कि 40 में से 45 कैसे ला सकते हैं, 47 कैसे ला सकते हैं, 48 कैसे ला सकते हैं, उन 50 लेके आ। नहीं, हमें सिर्फ ये सिखाया गया कि एफिशिएंसी के अंदर 50 में से 50 कैसे लाने हैं। बस सिंपल मैटर था, दिमाग में एक ही चीज घुसी हुई थी कि 50 में से 50 लाने कैसे हैं। तो typing के अंदर से वो अच्छा हो गया, एफिशिएंसी के अंदर शानदार हो गया, कोई मामला इधर उधर हड़बड़ाया नहीं। वहां पे हाथ थोड़े से कांपे थे क्योंकि वो मन में एक संशय थी कि भाई साहब मॉनिटर हो गया बंद, स्टाफ थोड़े से सपोर्टिव दिख नहीं रहे थे वहां के, उस वजह से क्या है कि थोड़े से मन में धारणा ऐसी बन गई थी यार क्या हो रहा है। लेकिन Sangwan Academy की तरफ से मैं ये जरूर कह सकता हूं कि यहाँ पे करवाई गई मेहनत और मैं जो जो सर ने बताया, जिस तरह से हमारे एफिशिएंसी सर ने बताया, उस इस हिसाब से मैंने सच बताऊं मेहनत घर पे जाके करता था, रूम में जाके करता था, कोई दूसरा टेक्निक नहीं, कोई दूसरा लाइन नहीं, कोई दूसरा उपाय नहीं, सिर्फ एक ही भरोसा था। वो भरोसे का एक ही नाम है, एक ही ब्रांड है, एक ही राजस्थान में ब्रांड है। चाहे आप राजस्थान के किसी भी कोने में चले जाओ, चाहे आप राजस्थान के जयपुर में आ जाओ, चाहे राजस्थान में आप श्री गंगानगर में चले जाओ, राजस्थान के कटरा, कोणा, जैसलमेर, बाड़मेर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, धौलपुर, कहीं पर भी चले जाओ, ब्रांड ब्रांड होती है और ब्रांड का एक ही नाम है, वो है अपनी Sangwan Academy. तो जय श्री राम आप सभी को, पधारिए, भर्तियां चल रही है खूब typing की, आइए पधारिए। मुझ जैसे स्टूडेंट से आप ये जरूर सीख सकते हैं कि भाई साहब पॉजिटिव माहौल के अंदर तैयारी की कैसे जाती है। पॉजिटिव माहौल में रह करके अगर एक ही झटके में डेढ़ महीने के अंदर सिलेक्शन लेना है typing में, तो वो भी Hindi, English और एफिशिएंसी तीनों के अंदर वो एक ही एकेडमी करवा सकती है, वो है राजस्थान की नंबर वन एकेडमी, वो है राजस्थान की ब्रांड एकेडमी, उसका नाम है one and only Sangwan Academy. तो नमस्कार, पधारिए आप सभी को। स्टेनोग्राफर की भर्ती आने वाली है थोड़े दिनों में, तो ढेर सारी स्टाफ आपको पधारना है, जितना हो सकता है भर्तियां आ रही है, लूट लो इस भर्ती को जितनी कोशिश हो सके। तो मैं एक बार पुनः यही आप आपसे आमंत्रण करना चाहूंगा, निमंत्रण करना चाहूंगा, सादर भाव से आपको यही प्रक्रिया में मैं बोलूंगा, इस प्रक्रिया में शामिल होइए और जितना कोशिश हो सके अपने आप को सिलेक्शन Sangwan Academy की तरफ से अपने आप को सिलेक्शन दिलवाइए, क्योंकि कम टाइमिंग में सिर्फ एक ही चीज आपको सिलेक्शन दिलवा सकती है, वो है आपकी स्मार्ट स्टडी की टेक्निक, और दूसरी कोई आपको नहीं सिखा सकती। मैंने राजस्थान का पहली बार पेपर दिया, मैंने राजस्थान का जीके का कभी नहीं पढ़ा कि राजस्थान की जीके होती कैसी है। पाँच महीने मैंने राजस्थान जीके पढ़ी, हिंदी पढ़ी, English पढ़ी। पहले मैं कोई दूसरी तैयारी करता था, अपने आप बिजनेस को संभालता था, वो मेरी लाइन अलग थी, लेकिन पेपर पास किया, शानदार नंबर आए। लेकिन उसके बाद गर्व से कह सकता हूं कि मैंने एक ऐसी कोचिंग में अपना एडमिशन करवाया था कि जिससे मैं ये जरूर कह सकता हूं, मैं अपनी कोचिंग में ये जरूर कह सकता हूं कि 99.99% रिजल्ट रहा है यहाँ का। मेरे हर एक अजीज मित्र का यहाँ से नंबर निकला है, और मैं इससे ऊपर क्या कह सकता हूं। तो दोस्तों फिर पुनः मैं आपसे निमंत्रण करता हूँ। नमस्कार, आभार, जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।
आप आप राजस्थान के कौन से कोने से हैं?
सर मैं नागौर से हूँ। नागौर के अंदर डेगाना जिला आता है, डेगाना के अंदर सर सांजू गांव है, सर मैं वहां से आता हूँ।
तो नागौर वाले लोग तो कम मानते हैं
क्या कम मानते हैं सर?
कि Sangwan Academy.
सर नागौर वाले जरूर कम मानते हैं, वो आप वो एक धारणा होती है कि सर कम मानते हैं, क्योंकि उसका एक रीजन ये है कि वो झलकते नहीं है। वो सोचते हैं कि सर नागौर की है तो हम बाहर जाएंगे, क्या करेंगे, google में सर्च करते हैं, सर्च करते पता चलता है कि यार ये जाना तो वहाँ है, लेकिन दिल में तो वो Sangwan Academy रहती है, लेकिन आए कैसे, वहाँ पे जाके तैयारी करें तो करें कैसे, तो वो होती कोशिश इधर से उधर भटकते रहते हैं। सच बता रहा हूँ, सांजू गांव से सच में बता रहा हूँ, सांजू गांव के आसपास मेरे भी मित्र हैं, किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ है, ये मैं ज़रूर कह सकता हूँ। सांजू गांव से अकेला लड़के ने सिलेक्शन लिया है और बहुत लोगों ने मेरे सांजू गांव में तीन दो दो तीन तीन लाइब्रेरियां हैं, ये सच्चाई है, फुल एकदम डिट्टो बता रहा हूँ, फुल्ली लाइब्रेरी फुल रहती है, लड़के पढ़ते हैं, लड़कियां पढ़ती हैं, लेकिन सिलेक्शन सिर्फ एक का हुआ है। क्या रीज़न है? रीज़न एक ही है, Sangwan Academy, बस और कुछ नहीं।
तो तरनऊ आपसे खींवताना, तरनऊ, डावली ये कितने दूर है?
तरनऊ सांजू गांव से मात्र शायद 17 से 18 किलोमीटर पड़ता है, और जो आपका खींवताना है वो मात्र 10 किलोमीटर से भी नहीं है मेरे हिसाब से, और जो डावोली है, खाऊं तरनऊ है, डेगाना है, पूरा पूरा जो ये सांजू, एक्चुअली सच बताऊं तो सांजू डेगाना नागौर जिले के सबसे बीच में लगभग पड़ ही जाता है मोस्टली। तो तरनऊ इलाका हो गया, जायल हो गया, डीडवाना हो गया, मैं तो बोलता हूँ ये नागौर के स्टूडेंट सच बताऊँ ना, अपने आप को भ्रमित ना करें, जितना कोशिश हो सके अपने आप को स्मार्ट स्टडी की तरफ लेके चलें, क्योंकि कम टाइमिंग में एक ही चीज़ आपका सिलेक्शन दे सकती है, वो है एक ही चीज़ स्मार्ट स्टडी। और स्मार्ट स्टडी की क्या प्रक्रिया होती है, स्मार्ट स्टडी को अपनी पढ़ाई के अंदर कैसे उतारा जाता है, कैसे अपने आप को ढाला जाता है, अपनी ज़िंदगी को कैसे स्मार्ट बनाया जाता है, और उसकी एक ही टेक्निक है, वो आपको Sangwan Academy के अंदर आके सीखने को मिलेगी। मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आप ज़रूर पधारें, और आपको यहाँ आने के बाद मैं ज़रूर कह सकता हूँ एक सप्ताह 10 दिन के अंदर अपने आप पता चल जाएगा, दर मन में जरूर आ जाएगा कि अपना सिलेक्शन श्योर होगा।
ये सब आप अपने दिल से बोल रहे हैं या आपको सिखा कर या जोर जबरदस्ती बुलवाया जा रहा है?
<laughs> नहीं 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 सर, ऐसा नहीं नहीं ऐसा कोई सिखाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत कुछ सिखाऊं, बामणों का लड़का हूँ, कोई सिखाने की ज़रूरत नहीं है। आ, ना कोई कोई जोर ज़बरदस्ती कर सकता है, ना कोई हम जोर ज़बरदस्ती में आने वाले हैं, ऐसा कुछ नहीं है सर। जो भी बोल रहा हूँ दिल से बोल रहा हूँ। पहली बार तैयारी करी थी, पहली बार सिलेक्शन हो गया, पहली बार typing करी थी, पहली बार सब कुछ हो गया, पहली बार यहाँ आया। और बाकी स्टूडेंट्स भी मेरे बहुत सारे कोचिंग में गए थे, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ और मेरा सिलेक्शन हो गया। और ऐसे भी मेरे मित्र, अजीज मित्र ऐसे भी बहुत हैं जिन्होंने शायद मेरे हिसाब से 2017 की वैकेंसी में बैठ गए, पुरानी वैकेंसी में बैठ गए। दूसरी जूनियर अकाउंटेंट वाली जो, जो बिजली विभाग के अंदर आपकी जो ये आई थी, ये, आ, आ, जो typing का एक वो पेपर आया था उसमें बैठ गए, लेकिन वो पास इसमें भी नहीं हुए। क्या रीज़न है?
रीज़न एक ही है, स्मार्ट स्टडी की प्रक्रिया, रीज़न एक ही है, number one academy Sangwan academy. मैं और कुछ नहीं कह सकता सर, और दिल से बोल रहा हूँ कि जो है मैंने अपने आप से बोल रहा हूँ, और अगर साइन वाइन करवाने की जरूरत है तो मैं करने के लिए तैयार हूँ, ऐसी कोई जरूरत नहीं है सर। <laughs>
और आपने बताया था अभी कि हमारा एक बिजनेस था, तो थोड़ा सा एलोबरेट कीजिए बिजनेस के बारे
हम्म। हाँ सर, मेरा बिजनेस है, वैसे यहाँ पे नहीं है, राजस्थान में नहीं है। मेरा बिजनेस जो है वो कपड़े की अपना अच्छी मर्चेंडाइज है, वो मेरी शर्मा क्लोथ स्टोर मेघालय शिलोंग के अंदर है। मेघालय जो राजधानी शिलोंग के अंदर, मेघालय की जो राजधानी शिलोंग है वहाँ पे अपना बिजनेस है। मेरे दादाजी वहीं पे बिजनेस किया करते थे। अब मेरे दादाजी तो वैसे दिवंगत हो रखे हैं, स्वर्गवास हो रखा है उनका, तो उनकी जगह भी अभी जो हैंड ओवर हो रखे हैं मेरे पिताजी कर रहे हैं। तो, तो मैंने अपनी सच बताऊँ तो अपनी पढ़ाई वहीं से कर रखा हूँ। मैं अपनी जो इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ाई की सारी की सारी वहाँ से कर रखा हूँ। मैंने सबसे पहले बीटेक की तैयारी सब कुछ वहीं पे करी। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में मेरा चयन हो गया था, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में मैंने इंजीनियरिंग करी, मैं वहाँ का टॉपर रहा हूँ। लेकिन ये सच्चाई है कि मेरे फैमिली वालों ने मेरा कभी सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि हमारे यहाँ पे क्या है कि थोड़ा राजस्थान में धारणा ऐसी बनी होती है कि आप भले ही टॉपर बन जाओ, कुछ भी हो जाओ, कुछ नहीं हो सकता, प्राइवेट कंपनी प्राइवेट होती है, और अगर प्राइवेट कंपनी आपको चयन करना है तो उससे अच्छा अपना बिजनेस करो, शानदार कमाओगे, अच्छी चल रही है हमारी, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
में। इतना अच्छा खासा बिजनेस है, करोड़ों रुपए का छोड़ के आपने सरकारी नौकरी की तरफ रुख क्यों बदला?
रुक इसलिए कर रहा था कि सर सच्चाई तो ये कि सर बिजनेस थोड़ा सा दूर है, और सर मेरा दिल जो है वो ज़मीन से जुड़ा हुआ हूँ सर। और सेकंड बात है सर, मैं राजस्थान आसपास इसी इलाके में रहना चाहता था, और मैंने शुरू में जो मेहनत करी थी वो मैंने आईबीपीएस में करी थी। मैंने ढाई साल आईबीपीएस की तैयारी करी। आईबीपीएस के अंदर जो L I C double A O की तैयारी करी मैंने, उसके अंदर सर मैंने तीन बार प्री क्लियर हो जाता था, उसके अंदर मेरी मेरिट भी क्लियर हो जाती थी मेंस की, लेकिन जो उसमें सब्जेक्ट वाइज मेरिट जाती थी वो मेरी क्लियर नहीं होती थी। कभी English में अटक जाता था, कभी रीजनिंग में अटक जाता था, कभी हल्का सा मैथ में इधर उधर हो जाता था, क्योंकि सब्जेक्ट वाइज मेरिट वहाँ पे एक सिस्टम होता है कि आपको सब्जेक्ट वाइज भी क्लियर करना है, आपको ओवरऑल मेरिट भी क्लियर करनी है, और उसके बाद आपको इंटरव्यू भी क्लियर नहीं करनी है। तो मेरा प्रिय तो हो जाता था। फिर मेरे एक दोस्त ने मुझे बताया, डीडवाना का मेरा दोस्त है, उसने मेरे बताया कि भाई बनवारी एक काम करो, अपने आप को थोड़ा सा डाइवर्ट करके देखो, क्या पता कुछ हो जाए। मैं बोला यार ज़िंदगी में मैंने कभी राजस्थान जीके नहीं पढ़ी, और उसने मुझे एक ही चीज़ बोला, बोला Rajasthan high court की जो भर्ती है वो रद्द हो चुकी है, रद्द होने के बाद जो फॉर्म आएंगे वो रीओपन, तो क्या पता तुम्हें भाग्य उदय हो सकता है। मैं बोला यार क्या वाकई हो सकता है? यार हो जाएगा, कर सकते हो, इसलिए बोल रहा हूँ, नहीं तो मैं कहता बोला ठीक है। जून या जुलाई से मैंने धीरे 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 अपनी जीके की स्टडी और आ, सच बताऊं तो मेरे एनालिटिक एनालिटिक बारे में मेरी बहुत अच्छी शुरू से जानता हूँ, और एनालिसिस करना मैंने मेरे फैमिली में सच बताऊं तो थोड़ा गवर्नमेंट का कुछ ज़्यादा ही चलन है। मेरी फैमिली में लगभग सब पढ़े लिखे हैं और सब गवर्नमेंट में लगे हुए हैं, और बिजनेस शायद मेरी फैमिली में एक या दो कर रहे हैं, वो एक तो मैं हूँ और एक हमारे परिवार में एक दो और है। तो सच्चाई ये है कि गवर्नमेंट का चलन थोड़ा ज़्यादा चला हुआ है और लाइफ सिक्योर है, कोई टेंशन की बात नहीं है। आगे की पढ़ाई और करता रहूँगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। लेकिन अब गवर्नमेंट में अगर चाहे आपने धारणा बना ली कि भाई करना अगर गवर्नमेंट में ही है तो धारणा बनाओ पक्की, कच्ची बनाओ मत। और अगर किसी उस दर साइड में हो नहीं रहा है, इधर में हो नहीं रहा है, तो अपने आप को डिप्रेशन में मत लेके आओ। सच बताऊं, एक दो महीने में मैं भी डिप्रेशन में आया था, क्योंकि कहीं पे सिलेक्शन हो नहीं रहा था। मैं बोला यार ढाई साल हो गए, क्या बात है, अपना सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो अपने बाप को या तो अपनी एनालिसिस पावर कम चल रही है या फिर अपनी मेहनत कम चल रही है। सच्चाई यही है।
कुछ मार्केट में ऐसा सुनने में आ रहा है कि सांगवान सर बहुत ही खड़ूस आदमी है।
<laughs> ऐसा सच्चाई तो ये है कि देखो, खड़ूस एक्चुअली अपन जो एक नारियल होते हैं सर, मेरे पिताजी भी खड़ूस हैं, इसमें कोई कहने की बात नहीं है, खुले आम तौर बोल रहा हूँ, लेकिन खड़ूस उस हिसाब से नहीं है। अगर आपको एक इंस्टीट्यूशन चलाना है, अगर आपको एक कोचिंग की पूरी इतनी बड़ी संस्था आप जयपुर राजधानी में लेके बैठे हो, राजस्थान की आपने नंबर वन बनाई है, और अगर आप उसको खड़ूस बता रहे हो, तो मुझे लगता है कि आपको एक बार झांक के देखना चाहिए कि खड़ूस क्या है, आप किस एंगल से खड़ूस बोल रहे हो। नारियल जो होता है ऊपर से वाकई बड़ा कठोर होता है, होती अपन को कभी-कभी पत्थर भी यूज करने पड़ते हैं उस पर, तो सोचते हैं यार इतना कठोर नारियल, लेकिन जब उसके अंदर में जो मामला होता है फिर सोचते हैं इससे नरम कुछ हो नहीं सकता। और जब आप सांग में नारियल तो है के है ही, अंदर से आपको वो मामला मिलेगा तो लेकिन उसके साथ एक मलाइका, एक मलाइका जो मलाइका होता है वो अलग से मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। खड़ूस वाली कुछ नहीं है सर, हमारे बहुत अच्छे हैं। आ, सच बताऊं तो उनका जो एक्सपीरियंस है वो ऐसा लगता है कि सर क्या है कि खड़ूस क्या है कि जो अपनी जवानी में जो जी रहे हैं, ये पच्चीस छब्बीस की जो उम्र है, तो थोड़ा सा ऊपर की आवाज़ में बोलते ही वो दुनिया खड़ूस लगने लग जाती है। उसमें गलती लड़कों की भी नहीं लगती है, लेकिन सच बताऊं तो वो मामला ही अभी अपना कलयुग के अंदर मामला ही ऐसा चल रहा है कि थोड़ी सी ऊपर में आवाज़ करते ही वो खड़ूस लग जाता है। अरे भाई टीचर, अब अगर आपका टीचर अगर आपको कुछ समझा रहा है, वो एक महीने से आपको सिखाया जा रहा है, जो मैं प्रक्रिया बताऊंगा वो सॉलिड प्रक्रिया है, आप इसी प्रक्रिया प्रक्रिया से आपका चयन हो गया, मेरी गारंटी है। और लड़के मानने के लिए तैयार नहीं है, लड़के अपनी मर्जी कर रहे हैं, ये करवाओ सर, सर वो करवाओ सर, पहले कर ये करवाओ सर, पहले वो करवाओ सर, फिर बोलना ही पड़ेगा कितने दिन तक चलेगा, क्योंकि इंस्टीट्यूशन कैसे चलाया जाता है, इंस्टीट्यूशन में पॉजिटिविटी बरकरार रखनी है। ये अपन कैसे कह सकते हैं कि वो बरकरार कैसे रहेगा, अपन स्टूडेंट है, वो टीचर है, वो नंबर वन एकेडमी के इंस्टीट्यूट के आप वो मालिक रहे हैं, वो स्टूडेंट है, आप रात दिन मेहनत कर रहे हैं। बाकी मैंने बहुत सारे इंस्टीट्यूट ऐसे मैंने सुना है कि यार बस स्टाफ छोड़ देते हैं और बस वो इंस्टीट्यूट के जो ओनर है उनको खुद को ही नहीं पता मेरे स्टूडेंट कौन है, क्या है, कैसे है, वहाँ पे कौन कैसे सीख रहा है। यहाँ पे सर का सच बताऊं ना, सर पीछे खड़े रहते हैं, एक एक चीज़ देखते रहते हैं, कौन क्या कर रहा है, कौन क्या नहीं कर रहा है, कौन किसी की टेक्निक कैसी है, कैसी टेक्निक नहीं है, क्या फॉलो किया जा रहा है, लड़के में नेगेटिविटी तो नहीं आ गई, लड़का पॉजिटिव है कि नहीं। मेन मैटर है, अगर इंस्टीट्यूट को पॉजिटिव बनाए रखना है तो थोड़ा बहुत स्ट्रिक्टनेस जरूरी है। मैं इसको कोई खड़ूस नहीं कह सकता, ले, लेकिन अगर आप इस छोटी सी स्ट्रिक्टनेस को खड़ूस का नाम देते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको अंदर के अंदर झांकना चाहिए और आपकी जो गलती है उसको सुधारने की जरूरत है। जी सर।
तो आपके भी मन में कभी नेगेटिविटी आई होगी?
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे में नेगेटिविटी क्यों नहीं आई? जब मेरा एक महीना लगभग लगभग खत्म होने लगा था, मेरी स्पीड नहीं बन रही थी, क्योंकि सच्चाई ये है कि जब आप पहली बार तैयारी कर रहे हो तो नेगेटिविटी करते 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 आ ही जाती है इसमें, क्योंकि अभी स्टूडेंट लाइफ में जी रहे नेगेटिविटी आ जाती है। कोई दूसरे स्टूडेंट आपको बताने के लिए तैयार रहते हैं, कोई दूसरे और बता दे, बोले यार ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, सर सिखा रहे हैं, गलत सिखा रहे हैं, यार ऐसा थोड़ी होता है, मैंने तो वहाँ से कोचिंग कर रखी है, मैंने तो वहाँ से, अरे भाई जब तुमने वहाँ से कोचिंग कर रखी है तो तुम्हारा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, पहली बात तो ये बताओ। और मैंने यहाँ से कोचिंग रख कर रखी है, वो पहली बार करी है और मात्र डेढ़, बहुत ही कोशिश डेढ़ महीने के आसपास ही कोचिंग करी है, और मैं घर से कह रहा हूँ यहाँ पे कि मेरा सिलेक्शन हो गया है। तो ऐसा कुछ नहीं है, नेगेटिविटी आ जाती है। और नेगेटिविटी आने के बाद कुछ दिन सर ने मेरे को पहचान लिया कि बंदा थोड़ा सा नेगेटिव लाइन में जा रहा है और मेरा जो फ्लो है वो थोड़ी सी विपरीत दिशा में जा रहा है। तो उस हिसाब से मैंने सर ने मेरे को बुलाया, अपने पास बैठाया। एक सच बताऊं तो एक मेरे अंकल जैसे, बड़े भाई जैसे, एक पिताजी के जैसे जो सम्मान दिया जाता है, उन्होंने वैसे मेरे पास में बुला के मुझे बैठाया। बोले बेटा क्या चल रहा है? बोला सर ये, ये मामला है, थोड़ा सा सर नेगेटिव मामला आ रखा है, तो क्या करना है क्या नहीं करना है। सर ने बहुत ही बड़े प्यार से टेक्निक बताई, सब कुछ जो भी नेगेटिव आ रही थी सब कुछ पॉजिटिव डाल दिया। एक तिनके का जो सहारा होता है वो गुरु ही कर सकता है, कोई दूसरा नहीं कर सकता। और एक विद्यार्थी के लिए अगर ऐसा गुरु मिल जाए कि आपको समुद्र में डूबते डूबते जो बस ऐसे पकड़ के खींच ले, बेटा डूबने की जरूरत नहीं है, मैं हूं ना, क्या जरूरत है आपको डूबने की। जब ऐसा आदमी अगर आपको मिल जाए और खुद इंस्टीट्यूट का जो आपका ऑपरेटर है, खुद इंस्टीट्यूट के जो मालिक, खुद इंस्टीट्यूट के जो सर है, हमारे गुरुजी है, अगर वो खुद आपको पास में बैठा के सब कुछ समझाए, सच बता रहा हूँ उस दिन जो सर ने मुझे बताया उस दिन से सच बताऊं कभी नीचे मुंह करके नहीं चला, चुपचाप यहाँ पे प्रैक्टिस करता था। जो सर ने बताया चुपचाप प्रैक्टिस घर पे जाके करता था, और जो सर ने बताया सिर्फ वही करता था, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करता था। पॉजिटिविटी आनी अपने आप एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन में अपने आप पता चल गया बेटा सिलेक्शन अपना होगा, और वो सर के मार्गदर्शन से हुआ है, ये मैं जरूर कह सकता हूँ। जी sir, okay sir, thank you sir. मैं Sangwan Academy को सबसे लास्ट में यही कहना चाहूँगा कि मेरा जो सिलेक्शन पेपर में, चलो मैंने सेल्फ स्टडी करी थी, कहीं से कोचिंग नहीं करी थी, क्योंकि आ, मैं सेल्फ स्टडी को थोड़ा सा ज़्यादा महत्व देता हूँ, लेकिन ये एक स्किल है।
ये पढ़ाई ऐसा नहीं है कि आपको एनालिसिस करने से आएगी या आपको रट्टा मारने से आएगी, ये ऐसा कुछ नहीं कि आपको पुराने पेपर देखने से आएगी। यह स्किल वैसा नहीं है कि आप मोटी मोटी किताबें पढ़ लोगे उससे आएगी, नहीं, ये स्किल है। और स्किल सीखने के लिए एक स्किल वाला आदमी होना ज़रूरी है, आप जो आपको ढंग से सिखा सके, प्यार से सिखा सके, आपके अंदर पॉजिटिविटी ला सके, और वो एक ही एकेडमी कर सकती है। और सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि स्मार्ट तरीके से करवा सके, कम टाइमिंग में आपको सिलेक्शन दिला सके, वो एक ही एकेडमी है, वो है राजस्थान की नंबर वन एकेडमी। होती कोशिश धीरे धीरे अब इसकी ब्रांचेस भी बनने जाएगी। उम्मीद करता हूँ, मैं सर को यही बोलूँगा, सर धीरे धीरे आप अपनी ब्रांचें बढ़ाइए, क्योंकि ये राजस्थान की तो नंबर वन है ही, थी और रहेगी, क्यों जिस हिसाब से यहाँ माहौल चल रहा है और ये रहेगी, बहुत ही कोशिश हिंदुस्तान के अंदर भी सर अपने परचम इस एकेडमी जरूर निभाएगा, ये मेरे को जरूर पता है। तो लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगा, पधारिए सांगा, Sangwan Academy में पधारिए, एडमिशन लीजिए और अपना सिलेक्शन जरूर करवाइए स्मार्ट स्टडी के थ्रू, Sangwan Academy के थ्रू। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।